नियम मुक्त दो परकार के होते हैं एक प्राकिर्तिक और एक क्रितिम प्राकिर्तिक नियम उसे कहते हैं जो प्रकिर्ति के द्वारा तै किया है तै किया हुआ है और क्रितिम नियम उसे कहते हैं जिसे हम लोगों ने बना लिया है तो प्राकिर्तिक नियम प्रकिर्ती ने कोई बैमानी नहीं किया प्रकिर्ती ने कोई हिंदू मुसल्मान सीख हिसाई को पैदा नहीं किया प्रकिर्ती ने छट चर्चनना होली दिवाली और इद बकरीद सुवरात नहीं बनाया परकिर्थी ने मनुश को पैदा किया परकिर्थी ने इनसान को पैदा किया अभी सवेरा है सुर्जोदय हो गया हिंदू के लिए भी हो गया मुसल्मानों के लिए भी हो गया सिख्खों के लिए भी हो गया इसाईयों के लिए भी सवेरा हो गया सुर्यास्त होगा हिंदू-मुसल्मान सब के लिए हो जाएगा रात्री होगी सब के लिए होगा दीन होगा सब के लिए होगा पुर्वया हवा चल रही है तो कबल हिंदू के लिए नहीं मुसल्मानों के लिए, सिखों के लिए और इसाईयों के लिए भी और यदि पचिया हवा चल रही है तो सब के लिए बारिस हो रही है तो सब के लिए तुफान आया तो सब के लिए भुकंप आया तो सब के लिए अती विरिष्ट्री हुई तो सब के लिए अना विरिष्ट्री हुआ तो सब के लिए आम कटल के बगीचे फ़रे तो कोई जरूरी नहीं है कि हिंदू के हाँ के फ़ल गए और मुसल्मान के हाँ के नहीं फ़ले वो जहां भी पेर होगा वो फ़रेगा चुके परकिर्थी ने कोई बैमानी नहीं की बैमानी तो हम लोगों ने किया नियम बना के जिस समय बच्चा जन्म लिया उस समय न उसके पास ठीकी था न उसके पास सुन्नत था न उसके पास पंच कटार था और न उसके पास बतिसमा था वो इंसान बनके कभी रामधारी सिंग दिनकर ने लिखा है रस्मी रती में मैं कहता हूँ अगर विधाता नर को अपने मुठी में भर कर कहीं फेक दे ब्रह्म लोक से इस भूमंडल पर फिर भी मनुज बिभिन जातियों में यहां आएगा नीचे हैं क्यारियां बनी तो भला बीज कहां जाएगा और सद्गुरु कवीर कहते हैं आए आए एक के देश से उतरे के घाट हवा लगे यही देश के हो गए बारभाट साहिब कवीर ने तो ब्रहामनों से कहा जों तु ब्रहामन ब्रहामनी के जाया तो और राह दह काहे ना आया जिस रास्ते से बैस आया सुद्र आया उसी रास्ते से तुम भी क्यों आया तुम्हारे लिए तो इस पेशल रास्ता अलग होना चाहिए चुके तु ब्रहामन था और मुसल्मानों से कहा जों तु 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 रुक तुर्कीनी के जाया तो पेटे ही काहे न सुन्नत कराया पेटे में तुम्हारा मा के पेट में तुम्हारा सुन्नत क्यों नहीं अल्ला कर दिया कि यहां के जंज़ट फसाए हो एक दिन मेरा कार्ज करम चल ला हा था नेपाल में जिला का नाम है रौतहट और रक्सवल के सामने हैं गाउं का नाम है सुन्दरपूर उस गाउं में मुसलमान लोग अधीक हैं बहु संख्यक अहिंदू अल्प संख्यक है वहाँ दुचार घर तेली दुचार घर रहधास अदुचार घर तत्मा बस पूरा गाउं मुसलमान है पूरे पंडाल में मुसल्मान लोग दारी बाले आके बैठ गए मैंने पूछा एई लोगों इस पूरे बर्मान्द की रचना धर्ती आसमान हवा पानी आग सुर्च अंदर्मा थारा मानव पसू पक्ची कीरा मकोरा परवत पहार नदी समूंद्र ये सारे बर्मान्द की रचना किसने किया है एक मुल्वी उठा और कहा अल्ला ने किया है हमकी बाफ तब तो ठीक है अल्ला ने जो पूरे बर्मान्द की रचना किया वो सही सही किया कि गरबर हो गया का कि नहीं एक दम बिलकुल सही सही स्रिष्टी अल्ला ने कर दिया हम कह दिये हमको तो लगता है अल्ला से भारी भूल हो गई का क्या हुआ सब कुछ बनाया थोड़ा सा लिंग का चमरा नहीं काटा सुन्नत नहीं किया अब अन्हरा के आउजार नहीं था कि दारूपी ले था भूल गया हुँ तो वही जाना बिगर गया हमरा पर मुसल्मान सब इस सनका है बबाजी हम सनकल है सब कुछ भोला बबा कर दिया राम जी कर दिये और कहे कि जा करके वहाँ टीकी रोप लेना हमरा चुटी नहीं ठीकी तू अपने से रोप लेना हम मुसल्मान को कहा कि हमरा चुटी नहीं तो सुन्नत करा लेना वहाँ है अस्षीक से कहा कि तू जाके वहाँ है पंच कटार करा लेना है इसाई से कहा जे तू बतिस्मा करा लेना इस चारो नियम कौन बनाया परकिर्थी जिस परकिर्थी को हम परोक्ष रूप से परमात्मा कहते हैं वो परमात्मा और परकिर्थी सारा नियम बनाया क्या परकिर्थी ने कोई नियम में गरवरी नहीं किया कोई बैमानी नहीं किया अगर हिंदू के घर के, मुसल्मान के घर के, सीख के घर के, इसाई के घर के चारो लड़का को एक कोठली में बंद किया जाए और किसी अंजान आदमी से कहा जाए, किस में से मुसल्मान बला लड़ी का निकाल के ले आओ एक साल का वो चारो बच्चा है ले आएगा कोई आदमी नहीं लाएगा क्ये हो वो चारो लड़का भी इंसान है नौ हिंदू है नौ मुसल्मान है नौ सीख है और नौ इसाई है इंसान है इंसान पड़किर्थी इनसान को पैदा करती है लोग यहां आके हिंदू मुसलमान यहां आके सैटान बन गए नियम लगा दिया मुसलमान भाई अपना नियम पूरे अगर हिंदू को भूख लगे तो भोजन चाहिए अब मुसलमान को क्या चाहिए डंटा उसको भी भोजन चाहिए सीख को भी भोजन चाहिए इसाई को भी भोजन चाहिए प्यास लगे तो हमको भी पानी चाहिए मुसल्मान को भी पानी चाहिए सीख को भी पानी चाहिए और इसाई को भी पानी चाहिए बिमार पने तो सब को दबा चाहिए जार लगे तो सबको गद्दा रजाई चाहिए गर्मी लगे तो सबको एर कंडिशन चाहिए एर कूल चाहिए सारा नियम हिंदू भी खेती करते हैं मुसल्मान भी करते हैं हिंदू भी बिजनेस बेपार मुसल्मान भी बिजनेस बेपार सीख भी, इसाई भी, हिंदू भी नोकरी करता है, मुसल्मान भी, हिंदू भी जन्म लिया जैसे, वैसे मुसल्मान जन्म लिया, हिंदू मरेंगे जैसे, मुसल्मान मर गया, सारे क्रिया प्राकिरती के एक समान है, लेकिन मरने के बाद, हिंदू अपना नियम लगाएगा, पुरत लास को दफनाने का जोगार करें। नहीं करूंगा इसको अ मुसल्मान का जो नियम है उसको सीख नहीं माना अशीख का जो नियम है उसको इसाई नहीं माना तो मर गए क्या आपको भोला वबा धन दे दिये राम जी धन दे दिये और मुसल्मान को को धन दिया है सीख को इतना धन को धन दिया इसाई को इतना धन को धन दिया उतो न राम को मानता है न भोला वबा को मानता है न गुरु नानक को मानता है एक आदमी पूछा हिंदू से ओ सहे ओ बबा रे आपके देवता क्या खाते हैं कहा अरवा चावल बतासा या तुलसी के पत्ता कहा हिंदू के देवता के लिवरे खड़ावे पेटे खड़ावे करें यह बतासा खाता है तुलसी के पत्ता जो बतासा पानी देखते गल जाए वो हिंदू के देवता खाता है बतासा मुसल्मान से पूछा आपके अल्ला क्या खाते हैं कहा हमरा तो मुर्गी, बकरी, गाय, भैंशी, उंट, दुम्मा सब खा लेता है कहा बाह मुसल्मान के देवता के लीभर बड़ा मजगूत है उस सब कुछ पचाता है, लेकिन ओ मुल्विसा है आपके अल्ला का भी लीभर उतना करगर नहीं है कहा कैसे, सुगर में चर्वी होता है जादे वो अल्ला के लीभर पर पासे नहीं करता है आपके देवता का भी अल्ला उतना लीभर बनिया नहीं है इसाई से पूछा आपका का हमरा तगाय सुगर दुन्नू पार करता है बाबाब आपके भगवान का लीभर करगर है ये सारे लोग भगवान बनाने वाले नियम बनाने वाले आपने च्छपन करोर देउता का नियम बनाया अब मुसल्मान ने इस नियम को नहीं माना आप पूरा मुहे घुम के पूजा करने का नियम बनाया तो मुसल्मान इसके विपरीत पच्चिम घुम गया क्या बिगर गया उसका आपका भगवान कुछ बिगार लिया हमारे हिंदू भाई गाय के पूजा करते है गोबर्धन के अभी दिवाली आ रहा है गोबर का पूजा होगा अब मुसल्मान कुरवानी के दिन अरवो खडवो गाय काटके खा गया तो कुछ बिगर गया हिंदू का देवता उसका कुछ बिगारा अएक भी हिंदू इद बकरी दिन सुवरात नहीं किया तो मुसल्मान का देवता हिंदू को कुछ बिगार लिया यह सारा मन गढ़ंत बात है सारी उपरी बात है बास्तविक्ता कहीं है नहीं हम लोगों ने कल्पना किया है देवी देवता के सद्गुरु कबीर कहते है हंसा तू तो सवल था हलकी अपनी जाल रंग कुरंगे रंगिया ते और किया लगवार ऐ हंस जिस दिन तुम मा के गर्व से बाहर आया था तेरी चाल बरी निराली थी तुम्हारे अंदर कोई जातियता की भावना नहीं थी कोई संपर्दाइक था की भावना नहीं थी कोई उच नीच की भावना नहीं थी कोई चुआ चूत की भावना नहीं थी उस दिन तु लवरा लंपट बैमान भी नहीं थे उस दिन तु भीरी खाईनी गाजा भांग तारी दारू मांस मचली भी नहीं खा रहे थे उस दिन तुमको भगवान का भी जरूरी नहीं था उस दिन तुमको मंदिर मस्जिद का भी जरूरी नहीं था उस दिन तेरा विचार हंस के समान था लेकिन जयो जयो शरीर का विकास हुआ जवानी आई आदमी बेहोस होता चला गया बच्चा जन्म लिया वो होस में है बेहोसी तो जवानी में आती है जवानी आगई बीरी पीना शुरू कर दिया जवानी आई खाईनी खाना सुरू कर दिया जवानी आई दारू पीना सुरू कर दिया जवानी आई चोरी करना घुस खोरी करना सुरू किया जवानी आई बलतकार करना सुरू किया साहव कभीर कहते हैं हंसा तू तो सबल था जिस दिन तु आया था मा के गर्व से, उस दिन तुम्हारे अंदर सबलता थी, तु सबल था और हंस के समान तु था, लेकिन आज तुम्हारा चाल काक के समान हो गया, सारे लोग चाल बिगार लिये हैं, रंग कुरंगे रंग गिया, जब हम मा के गर्व से आये थे, रंग था अच्छा साथ दया धैर्ज शील विजार का रंग था लेकिन जयो जयो जवानी आई रंग बदलता गया असली रंग उतरता गया और नकली रंग चढ़ता गया मेरे उपर चढ़ गया काम क्रोध लोब मोह आंकार का रंग जब ये गलत रंग चला तब हम दूद में पानी मिलाना सुरू किये है तब हम आटा में चोकर मिलाना सुरू किये तब हम चावल में कंकर मिलाना सुरू किये तब हम घी में डलडा मिलाना सुरू किये तब हम चोरी दलाली सुरू किये और जब चोरी दलाली सुरू किये गलत का तो गलत काम करने बालों के उपर विपत्ती आएगी गलत काम होगा तो विपत्ती आएगी की नहीं आएगी विपत्ती आएगी गलत काम किये आप पर मुकदमा हुआ दरोगा जी आ गए पकर के जेल में रख दिया चाहे मारा जिस समय डंटा चलेगी अज जेल जाएंगे उस स मैं भगवान का उदगाटन होगा भगवान तो उदगाटीत है मनुस के द्वारा भगवान है कहाँ लोगों ने उदगाटन किया भगवान के अजो जैसे जहां के लोग है वैसे वैसे भगवान का उदगाटन कर दिया बंधु अमेरिका का भगवान अलग है रूस का भगवान अलग है चीन का भगवान अलग है आस्ट्रेलिया का भगवान अलग है जर्मन जापान का भगवान अलग है इतो मैं देश अस्तर पर महा देश अस्तर पर कहा राज अस्तर पर आईए मद्ध परदेश का भगवान अलग है राजस्थान का भगवान अलग है उत्तर परदेश का भगवान अलग है मद्ध परदेश का और हरियाना पंजाब का भगवान अलग है अब बिहार का भगवान बिहार में वो छट्टी माई भगवान है जो उत्तर पर्देश और बंगाल में कहीं नहीं राज अस्तर पर भगबान को बाटा गया जहां जहां के लोग जैसे थे वैसा उत्गाटन कर दिया और राज अस्तर पर क्या जीला अस्तर पर आईए आपके कोशी बेल्ट में पुर्निया सहरसा कटिहार मध्यपूरा सुपवल के लोगों ने भगईत का उद्गाटन किया भगईत करते हैं चलिए हमारे इधर समस्ति पूर मुझपर पूर बैसाली सीता मरी सिवहर मुतिहारी बेतिया छपरा सिवान कहां ही अगर भगईत मिल जाए तो पचास जुता हमारे माते पर कीज़ दिजिए इधर के लोगों ने भगईत का उद्गाटन किया और जिला के लोगों ने नहीं किया आपके इधर संत मत चल लहा है हम लोग के इधर पुनाह नहीं है एकोगो लाल पियर कुर्ता वला हम लोग के इधर नहीं मिलेगा तो उधर के लोग तो सारे नड़क में जाएंगे उधर भगईत नहीं होता है एकोगो महिला के बेटा नहीं होगा और एकोगो भेंशी पारी और गाय बाची बच्चा नहीं देगी तब यह सारा नियम बनाया गया मैं जा रहा था राज महल ज़रखंड में कार्जकरम में जब धिकरम सिला स्टेशन से गारी निकली तो गो भोपेंदर दास मेरे साथ बता दिया देखिए साहब यही रक्षी देवी के मंदिर है हर मंगल बार के एक सो बकरा कटाता है आपके हाँ तो रक्षी देवी का उद्गाटन नहीं हुआ चलिए मोतिहारी में मेरा कार्जकरम था असार का महिना स्टेशन से मैं उत्रा टम टम भरा करके जा रहा था बुन्दा बांदी बारी सो रही थी टम टम पर बैट के जा रहा था एक पीपड के पेर के नीचे एक छोटा सा मंदिर था टम टम बला रोडे पर से उसको परनाम किया हम कहें इकोन भगवान है जिसको परनाम किये हो कहाई है गुलडाक बबा है आप लोगों के इधर गुलडाक बबा है तो सारे लोग नड़क जाएंगे गुलडाक बबा यहां नहीं है चलिए मोतिहारी में बिसाल बवधी देवी के मंदिर है बिसाल सपी देवी के मंदिर है है आप के हाँ नहीं आप के हाँ के लोगों ने उसका उदगाटन नहीं किया नेपाल चलिए नेपाल में एक देवी का उदगाटन किया गरही माई नेपाल में एक गरही माई है उस मंदिर के निकट में गया पांच साल पर उसकी पूजा होती है गरही माई के अलग भग दू लाख पड़ा कटाता है उस जगह फून की नदी बहती वहां के कभिरपंथी लोगों ने कहा हम से कि साहिब जब गरही माई के पूजा निकट आती है तो हम लोग गाउं छोड़ के निकल जाते हैं दोस दिन के बाद गाउं में आते हैं कहा क्यों तो ही मदेशिया सब जो पाड़ा चढ़ाता है अब पहरिया नेपलिया छोटका आख बला भैसा गणी जोट के तलवार लेके आता है अब वही भैसा काटता है अब पचपच गो भैसा काटके एक गारी पर लोड करके जब उचलता है तो खून जब गिरते गिरते गाउं के एक किलो मीटर दू किलो मीटर तक का सारा रोड खून से लाल हो जाता है हम लोग कैसे चलेंगे रोड पर कैसे गाय भैंसी चड़ाएंगे कैसे खेत खलिहान में जाएंगे कैसे सत्संग भंडारा में जाएंगे गाउं ये छोड़के निकल जाते हैं जब दद दिन के बाद धूप लगने के बाद जब वो खून उड़ जाता है तब हम लोग गाउं में परवेश करते हैं चलिए हमारे समस्तिपुर जिला में एक सिवरा चक्साहो गाउं है स्रारंजन प्रखंड में उसमें पूरे बिहार के गोरी लोग अमर सिंग केवल का मंदिर बनाया है चैतराम नौमी के उसका पूजा होता है मानिय मुख मंत्री नितीश कुमार जी उसके उदगाटन में आते हैं अलग भग दू लाख बकड़ा कटाता है यह कौन उदगाटन किया कौन नियम बनाया और नियम बना बना करके अई दुनिया को बरबाद करने पर लगे हैं रमानंदी ने अपना नियम अलग बना दिया आर समाज बालों ने अपना नियम बनाया गात्री परिवार बालों ने अपना नियम बनाया अनंद मार्गियों ने अपना नियम बनाया संतमत बालों ने अपना नियम बनाया आसुतोस जी महराज ने अपना नियम बनाया बाल जुगेश्वर जी ने अपना नियम बनाया जैगुर्देव जी ने अपना नियम बनाया राम पाल जी ने अपना नियम बनाया सत्पाल जी ने अपना नियम बनाया ठाकुरन कूल चंदर जी ने अपना नियम बनाया भगवान रजनीश ने अपना नियम बनाया बाबा हर्देव सिंग जी ने अपना नियम बनाया राम रहीम सिंग जी ने अपना नियम बनाया ओम संती बालो ने अपना नियम बनाया राधा स्वामी बालों ने अपना नियम बनाया जहिन बालों ने अपना नियम बनाया बोध बालों ने अपना नियम बनाया इसाई लोग अपना नियम बनाया इसलाम अपना नियम कौन नियम अच्छा है जिसे हमारी मुक्ती हो जाए और हमारा कल्यान हो जाए जगरा नहीं लगाया, कबीर का अपना कोई नियम नहीं, अपना सद्गुरु कबीर ने कोई नियम नहीं दिया, कोई पंथ नहीं बनाया, एक रास्ता निकाला है कबीर ने, किस रास्ते पर चलो और सभी आद्मी अपना कल्यान करो, कभीर का अपना कोई परसनल नियम नहीं, कोहीं जाना आना नहीं है, कुछ करना नहीं है, कभीर का नियम है माता पीता की सेवा करना गुरू की पूजा करना आये हुए अतिथी का सतकार करना सुध साकाहारी तो हमरा तो प्रकिर्ति परदत ये हमरा अधिकार है प्रकिर्ति साकाहारी हम जन में लिये तो नियम कहा है मान साहार तो थोपा गया हम तो सुद साकाहारी है मा के गर्व से हम साकाहारी पैदा लिये है तो कोई नियम नहीं है असनान करना कोई नियम नहीं है कपराध होना कोई नियम नहीं है साहभ कबीर तमाम लोगों को जोरने का काम किया कहा हिंदू कहे मुहे राम प्यारा तो रुक कहे रही माना आपस में दो लर लर मुए मरम काहु नहीं जाना हिंदू बरत हिंदू बरत एकाद सिठाने दूध सिंहारा सेती तन को न हट के मन को न बस करे पारन करे सगवती तो रुक रोजा निमाज गुजारे बिस्मिल बांग पुकारे इनको भी हिस्त कहां से हो बै जो साज्य मुर्गी मारे बंदूओ राम के पूजने वाले को रहमान से बड़ी नफरत है और करीम के पूजने वाले को किरिस्न से बहुत नफरत है महादिव को पूजने वाले को महम्मद से बहुत नफरत है और हजरत को पूजने वाले को हरी से बहुत नफरत है ब्रहमा के पूजने वाले को बिस्मिल्ला से बहुत नफरत है और महम्मद अली के मानने वाले को बजरंग बली से नफरत है मक्का जाने वाले को मधूरा से नफरत है और कावा जाने वाले को काशी से नफरत है और गंगा नहाने वाले को जमजम से सद्गुरु कवीर ने कहा इस सारी धरती राग देश की अगनी में चल रही है भजन कहीं नहीं है भगती कहीं नहीं है केवल जलन सारे लोग इरिस्या की अगनी में चल रहे है अगर हिंदू को छोड़ दिया जाए तो मुसल्मान के महजीद में इसुगर फेक देगा अब मुसल्मान को छोड़ा जाए तो हिंदू के मंदिर में गाय कारान फेक देगा अगर सीख को छोड़ा जाए तो इसाई के गिरजा घर कोई बुलोजर से ढादेगा अईसाई को छोड़ा जाए तो सीख के गुर्दवारा में याग लगा के जला देगा किधर है भगवान बोलो बोलो भगवान किधर है चारों में कोई पच्ड़ी नहीं है अचारों चार रंग के पूजा कर रहा है भगवान को मान रहा है बात सत्य क्या है रमायन महाभारत गीता सुकसागर बेद पुरान परिये तो हिंदुत्य की बात है हिंदु की बात हो रही है कुरान जबुर इंजिल तोरित परिये तो इसलाम की बात हो रही है गुरु गरंद परिये तो सिखों की बात हो रही है गुरु नानक की बात हो रही है अब बाइविल पर ही है तो इसा मसी की बात हो रही है इसाई की बात हो रही है सारे पक्षपात में चल रहे है साहव कवीर कहे पक्षा पक्षी के कारने सब जग रहा भुलान निस्पक्ष हो के जो भजे शोही संत सुजान सारे लोग पक्ष में जी रहे है किसका पंथ बनिया है किस पंथ में जाने से मुक्ती होगी किस पंथ में जाने से कल्यान होगा यह यह वो चन्नन कहले है कोई दू गो चन्नन कोई तीन गो चन्नन कोई चार गो चन्नन कौन ठीक है कौन नियम बनिया है यह सारा नियम बनाया गया कवीर का जो बीजक है कवीर का बीजक वो नहिंदुत की बात करता है न इसलाम की बात करता है न सीख की बात करता है न इसाई की बात करता है वो इंसानियत की बात करता है कवीर का बीजक जब मानिये परसिडेंट अब्दुलकलाम आजाद कबीर जैंती के अवसर पर मगहर पधारे थे अश्द्गुरु कबीर का एक तरफ समाधी अद दूसरे तरफ मजार देखकर ताज्जुब हो गया अंगली दात के निकट ले गए ऐसा महापुरुस नहीं देखा जो हिंदु मुसल्मान दोनों को जोड़ता हो साहब कहे खोजे अल्ला के नगरिया जनम के फूहरी पांचो बक्त नमाज गुजारे राखे तीसो रोजा अघट के अंदर खुदा बसत है तिनको कभी न खोजा घट में छाई है अंधियारिया जनम के फूहरी खोजे अल्ला के नगरिया जनम के फूहरी कलमा परे रही मपुकारे दिल में रहम न लाई घट के अंदर नूर बसत है तिनकर ख़बर न पाई पर गए माया के लहरी या जनम के फूहरी अरे हाथ में हजरत कदम रसूले नैन में नभी बिराजे मन मका काया है कावा सिर पर या नहद बाजे खोल का देखाना के वारिया जनम के फूहरी मुसलमानों से कहा और हिंदू से कहा राम के कहे जगत गती पावे खार कहे मुक मीठा अपाबक कहे सो पाब जोडा है जल कहे त्रिसा बुजाई भोजन कहे सो भूख जो भागए तो दुनिया तरी जाई मन्धूओं पक्षपात में पढ़कर राग द्वेश में पढ़कर हम लोग जी रहे हैं कहीं सही भजन भगती नहीं हो रही है भजन भगती होने का मतलब है सद्गुरु निस्पक्ष भाव से कह दिये रे बंदे कर ले आप निवेरा की छोड़ दो राम का निवेरा हो गया है क्रिश्न का निवेरा हो गया बर्मा विश्नु महेश का निवेरा हो गया बुध महवीर कवीर का निवेरा हो गया सीता सावित्री गैत्री अनसुया मीरा का निवेरा हो गया आज बारी आपकी आई है आप तो अपना निवेरा कर लीजिए जगड़ा खतम सारे लोग अपना अपना निवेरा करने में आ जाईए यह अध्यात्मिक लराई खतम हो जाएगी कहीं नहीं बचेगा अध्यात्मिक लराई आज हम लड़ाई लड़ने के फेर में कल्यान नहीं कर रहे हैं लड़ाई लड़ रहे अपने मास खाते हैं आठ जाम करते हैं अपने मचली खाते हैं असिरिमध भागबत कथा कहाते हैं अपने दारू पीते हैं हलमान जी के पूजा करते हैं अपने घूस लेते हैं बैनाद धाम जाते हैं चोरी करते हैं बैसुनों देवी जाते हैं अपना कल्यान करने का मतलब है सारे बिकार से दूर हो जाएए अपना कल्यान कीजिए एक उदाहरन दे के बानी पर्बिराम लूँगा चुके पुझ संसिर्य वह साह मन्चाशिन हो गए हैं एक डकाइत का गिरो चला डकाइती करने डकाइतों की संख्या थी दस जब भादों का महीना नदी भरी हुई थी और नदी में क्रेंट भी बहुत था दोसो डकाइत गए घाट पर पार करने के लिए डकाइतों का जो हेट था उका सुनो जी नवका पर पार करोगे अडकाइती में कोई गरवरी हो गया पुलिस आ गई तब तो हम लोग पकरा जाएंगे और यही केवट गवाही दे देगा 11 बजे रात में यही लोग पार किया है तो फस जाएंगे ऐसा करो हम लोग नवका पर पार नहीं करें चलो कुगाट पर अब वहाँ हेल के हम लोग पार कर जाएंगे चले गए 200 डगईते कुगाट पर हेल के उस पार गए डगईतों का जो हेट था मैनेजर कहा कि सब आदमी लाइन में ख़ड़ा हो जाओ हम गिन लेते हैं सब पार किया की नहीं किया गिन रहा है लाइन में ख़ड़ा करके एक दो तीन चार पांच छो साथ आठ नौ अब मैनेजर अपने को छोड़ दिया नहीं गिना तो कितना हुआ नौ अगहर से चले थे दस मैनेजर कहा इसका मतलब एक आदमी डूब गया दूसरा डगईत कहा आपको गिनने नहीं आता है हम गिन देते हैं चलिए आईए लाइन में लगिए लाइन में लगा कि दूसरा डगईत उभी नवो को गिना अपने को छोड़ दिया तो उससे भी नवे को हुआ सारा डगईत एक दूसरे को गिनते गया अपने को छोड़ते गया तो नवे हुआ अब कहा एक साथी तो डूब गया अब उसकी पत्नी उसके मम्मी पपा पूछेंगे हमारा पती कहां गया मेरा बेटा कहां गया अगर हम नहीं लास दी देते हैं तो अपहरन का मुकदमा होगा सारे लोग फस जाएंगे ऐसा करो आज डखैती नहीं होगी नदी में डुब की लगाओ अगर किसी तरह से लास को भी खोज के निकालो कि उसको लास हाजीर कर देगा लगा दोसो डखै डुब भी मारने डुब भी मारते मारते जब भोर हो गया चार बज गया भोर एक संत जी डोल डाल करने के लिए नदी पर आए तो देखते हैं अंजान आदमी सब डुब भी मार रहा है नदी में का गये आप लोग कहां के रहने वाले हो इभोरे भोर नदी में कहां से आ गये का बबा साधू से जूट बोलना तो ठीक नहीं है हम लोग डखैते हैं अरे तो यहां क्या करते हो का कि बाबा रात में नदी पार करने के समय एक साथी हमारा डूब गया उन नहीं मिल रहा है उसी को खोज़ते खोज़ते भोर हो गया मातमा जी पूछे थे घर से कितना चला था तो दस अब ही कितना हो रहा है तो नव चलो लाइन में खड़ा हो जाओ लाइन में खाड़ा किया महातमा जी गिंती शुरू किया एक दो तीन चार पांच छो साथ आठ नौ दस रेया भागा दस के दस तो आईए कहां तुम्हारा कोई आदमी डुबा है जब दोसों की गिंती हो गई लदा गए डकईट आपने घर का रस्ता डोरे घर का रस्ता सब डकईट पकर लिया चले गए अपना अपना घर डकईट अपने घर कब गए डकईट अपने घर कब गए जब अपनी गिंती हो गई तो अपने घर चले गए अजब तक अपनी गिंती नहीं हुई तब तक नदी में डुबी मारते रहे वो डुबी मारने में सुख मिला की दुख मिला ठीक उसी परकार से आज मानव अपनी गिंती छोड़ दिया है अपने बीरी पी रहा है अपने सिक्रेट पी रहा है अपने गाजा पी रहा है अपने भांग खा रहा है अपने दारू पी रहा है, अपने तारी पी रहा है, अपने मास खा रहा है, अपने दलाली खा रहा है, घुश्खोरी कर रहा है, बैमानी कर रहा है, हत्या और बलतकार कर रहा है, और मिलावट बाजी कर रहा है, अहनुमान जी के पूजा कर रहा है हनुमान जी के गिनने से आप अपने घर नहीं जाएंगे अपना घर अगर चलना है अपने घर में सुख होता है पर आये घर में दुख होता है जेल भी एक घर है जहां दुख होता है और अपना घर जहां है जो मन में आवे खाईए, जहां मन में हो वहाँ जाईए, जहां मन में आवे वहाँ सो जाईए, फिरी है, सोतंत्र है, लेकिन वो जेल है, वहाँ परतंत्र हो जाएंगे, तो अपना घर अगर सूख में चलना है, तो अपनी गिंती, अपनी गिंती होगी, अपने घर चले जाए जब तक छपनो करोर दोता के गिंती करते रहेंगे अब पूजा करते रहेंगे तब तक यही भवसागर माई के गर्भ और असमसान में डुब्बी मारते मारते और भोड हो जाएगा रास्ता नहीं मिलेगा कल्यान नहीं हो सकता है इन्हीं चंद सब्दों के साथ देता हूं ब आस्कार पर नाव